नमस्कार। राज्य शिक्षा शोध एवं प्रशिक्षण परिषद Bihar Patna में आपका स्वागत है। मैं पिछले क्लास में आप लोग को ए, क्लास ग्यारहवीं की इलेवेंथ के some basic concept of chemistry का परिचय करवाया था, इंट्रोडक्शन करवाया था, जिसमें आपको मैंने बतलाया था कि Chemistry किसे कहते हैं, Chemistry में क्या पढ़ते हैं, Chemistry की कौन-कौन शाखाएं हैं, जिसमें मैंने मुख्य पांच शाखाओं का चर्चा किया था। इसमें पहला था फिजिकल Chemistry, दूसरा ऑर्गेनिक Chemistry, तीसरा इनऑर्गेनिक Chemistry, चौथा ब्रांच जो था एनालिटिकल Chemistry और पांचवा था बायोकेमिस्ट्री। आज हम उसके आगे some basic concept of chemistry में जो पदार्थ के बारे में जानना है उसको आप लोग को बतलाने जा रहे हैं कि पदार्थ किसे कहते हैं, पदार्थ की कितनी अवस्थाएं होती है, उन अवस्थाओं का क्या-क्या गुण होता है, पदार्थ का क्लासिफिकेशन कैसे करेंगे, पदार्थ कितने प्रकार के होते हैं, उनके क्या-क्या गुण है, प्रॉपर्टीज है, उसके उदाहरण क्या-क्या हैं, आम जीवन में क्या-क्या उसके उदाहरण हैं, इन सब के बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम इसमें आपको पदार्थ की परिभाषा बतलाने जा रहे हैं कि पदार्थ किसे कहते हैं, पदार्थ क्या है। तो कोई भी वस्तु, कोई भी वस्तु जो जगह घेरता हो, कोई भी वस्तु जो जगह घेरता हो यानी स्पेस ऑक्यूपाई करता हो और जिसमें द्रव्यमान हो, जिसमें द्रव्यमान यानी मास हो, और हमारे पांचों ज्ञानेंद्रियां जो हमारा फाइव सेंस ऑर्गन्स है, eye, ear, nose, tongue and skin, मतलब कहने का मतलब त्वचा, इसमें से किसी के द्वारा अनुभव किया जा सके उसे हम पदार्थ कहते हैं, उसे हम पदार्थ कहते हैं। कोई भी वस्तु जो जगह घेरता हो, जिसमें द्रव्यमान हो और हमारे पांचों ज्ञानेंद्रिया में से किसी के द्वारा अनुभव किया जा सके पदार्थ कहलाता है, पदार्थ उसे हम कहते हैं। पदार्थ के मुख्य अवयव, मेन कंस्टिट्यूएंट्स ऑफ मैटर, जिसको हिंदी में हम कह रहे हैं पदार्थ के मुख्य अवयव, तो मेन कंस्टिट्यूएंट्स ऑफ मैटर जो होता है वो एटम्स और मोलेक्यूल होता है। एटम को हिंदी में परमाणु कहते हैं, मोलेक्यूल को अणु कहते हैं। इसलिए Chemistry को एटम्स और मोलेक्यूल का विज्ञान भी कहा जाता है। इसके अलावे पदार्थ के और भी गुण होते हैं जो प्रतिरोध पैदा करता है, यानी रेजिस्टेंस पैदा करता है। जैसे देखिएगा कि कहीं हम हवा के विपरीत दिशा में जाते हैं तो एक विपरीत दिशा से हमारे ऊपर एक फोर्स लगता है जो हवा के द्वारा लगता है, वो जो है प्रतिरोध हो रहा है, जिसको अंग्रेजी में रेजिस्टेंस कहते हैं। वो हम हमारे ऊपर दाब लगाता है, दबाव पैदा करता है, प्रेशर लगाता है, एग्जर्ट्स प्रेशर जिसको कह सकते हैं। ये सब भी पदार्थ का गुण है। यानी पदार्थ एक बार हम उसको इस तरह से कह सकते हैं कि anything which occupy space having mass, exerts pressure, experiences resistance and felt by any one out of our five sense organ is called matter. कोई भी वस्तु जो जगह घेरता हो, जिसमें द्रव्यमान हो, जो प्रतिरोध पैदा करता हो, जो दा, दाब लगाता हो और हमारे पांचों ज्ञानेंद्रिया में से किसी के द्वारा अनुभव किया जा सके, उसे हम पदार्थ यानी मैटर कहते हैं। पदार्थ के मुख्य अवयव एटम्स और मोलेक्यूल्स होता है, इसलिए Chemistry को एटम्स और मोलेक्यूल्स का विज्ञान भी कहा जाता है। अब हम इसके आगे पदार्थ की जो अवस्थाएं हैं, भौतिक अवस्थाएं जो हैं, यानी स्टेट्स ऑफ मैटर, उसको हम पढ़ने जा रहे हैं, देखने जा रहे हैं। पदार्थ की मुख्यतः तीन भौतिक अवस्थाएं होती है, यानी there are three physical states of matter. पदार्थ की कितनी अवस्थाएं होती है? तो पदार्थ की मुख्यतः तीन भौतिक अवस्थाएं होती है, ठोस, द्रव और गैस। ठोस को अंग्रेजी में सॉलिड कहते हैं, द्रव को लिक्विड कहते हैं, गैस को गैस ही कहते हैं।
पदार्थ की तीन भौतिक अवस्थाएं होती है, ठोस, द्रव और gas. Solid, liquid and gas. Solid, liquid and gas. पदार्थ की मुख्यतः तीन भौतिक अवस्थाएं होती है, ठोस, द्रव और gas. Solid, liquid and gas, जिसमें द्रव और गैस को एक साथ फ्लूइड कहा जाता है। द्रव और गैस को एक साथ फ्लूइड कहते हैं क्योंकि ये दोनों में फ्लो करने की फ्लो करने की जैसे वाटर फ्लो करता है, एयर जो है वो गैस का उदाहरण है, हवा जो है गैस का उदाहरण है जो ब्लो करता है। तो दोनों में फ्लो करने की क्षमता है, इसीलिए द्रव और गैस एक साथ फ्लूइड कहलाता है। और ये फ्लो इसलिए करता है, सवाल उठता है कि आखिर ये दोनों फ्लो क्यों करता है, तो इसके कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल फ्री रूप से मूव करते हैं, इसीलिए द्रव और गैस फ्लूइड कहलाता है और फ्लो करता है। अब हम लोग आगे ठोस, द्रव और गैस का प्रॉपर्टीज को यानी गुण को देखने जा रहे हैं कि ठोस का क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स है, द्रव का क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक है, क्या क्या प्रॉपर्टीज है, क्या उसकी विशेषताएं हैं, गैस की क्या क्या विशेषताएं हैं, गैस की क्या क्या प्रॉपर्टीज है। इसको अब हम पढ़ने जा रहे हैं कि ठोस का क्या क्या गुण है। हम लोग कैसे पहचानेंगे कि कोई जो वस्तु दिया हुआ है वो पदार्थ की किस अवस्था में मौजूद है, ठोस है, द्रव है कि गैस है। तो अगर ठोस होगा तो उसमें ये सारे गुण पाए जाएंगे, उसमें ये सारा प्रॉपर्टीज मौजूद होगा। जैसे पहला है कि उसके आकार एवं आयतन निश्चित होता है, इसका जो आकृति है वो भी निश्चित होता है, ये हार्ड एवं रिजिड होता है। यहाँ रिजिड मतलब हुआ कि unbending, unbending and unfolding. Unbending and unfolding का मतलब हुआ कि इसको आप मोड़ नहीं सकते हैं, इसको चाहिएगा कि इस तरह से मोड़ दें पानी के जैसा, जैसे पानी गिर रहा है तो उसको हम क्या करते हैं, उंगली से इधर कर देते हैं तो पानी मुड़ जाता है, दिशा बदल लेता है, क्योंकि वो द्रव है। लेकिन आप कोई ठोस को आप चाहेंगे कि दिशा बदल ले तो ऐसी बात नहीं है। तो उसी को हम लोग रिजिडिटी कहते हैं कि रिजिड है, अपने जगह पर स्थिर है, इधर उधर हिल नहीं रहा है, हिल डोल नहीं रहा है, अपना रास्ता नहीं बदल रहा है, उसी को हम रिजिड कहते हैं, रिजिडिटी कहते हैं। रिजिड जो सॉलिड है उसका मुख्य कारण है कि सॉलिड जिस पार्टिकल्स का बना हुआ है, जिस कणों से बना हुआ है, उस कण का पोजीशन फिक्स्ड होता है। उस कण में मोशन नहीं होता है, केवल उसमें एक प्रकार का मोशन होता है जिसको हम लोग ओसिलेटरी मोशन कहते हैं, और वाइब्रेटरी मोशन जो आप पेंडुलम के पेंडुलम का मोशन जो आप देखते हैं तो उसी को कहते हैं ओसिलेटरी और वाइब्रेटरी मोशन उसको कहा जाता है। इसके कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स के बीच जो अट्रैक्शन फोर्स होता है, आकर्षण बल होता है, वो बहुत मजबूत होता है। यानी कहने का मतलब ठोस के अंदर जो कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स है उसके बीच जो बॉन्ड है वो बॉन्ड बहुत मजबूत है, इसीलिए हमको उसको तोड़ने के लिए बहुत ज़्यादा बल के साथ हथौड़ा उस पर मारना पड़ता है। ऐसे आसानी से उसको हम तोड़ नहीं पाते हैं, क्योंकि ठोस के जो अवयव हैं, यानी उस जिस कणों से वो बना हुआ है, वो कणों के बीच जो आकर्षण बल है वो बहुत ही मजबूत होता है। इसके ये जो है हार्ड भी होता है, क्योंकि इसके जो कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स है उसके बीच स्पेस न के बराबर होता है, इसीलिए उसको हम दबा नहीं सकते हैं। माने कहने का मतलब है कि वो जो पार्टिकल्स है उस पार्टिकल्स के बीच जो जगह है वो न के बराबर है, क्लोजली पैक्ड है, इस तरह से, और काफ़ी स्ट्रॉन्ग फोर्स से एक दूसरे से बंधा हुआ है, यानी कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स के बीच जो बॉन्ड है वो बहुत स्ट्रॉन्ग है। जब तक इसके बीच स्पेस नहीं होगा तब तक आप इसको दबा नहीं सकते हैं।
इसको आप दबा नहीं सकते हैं। तो इसी को हम लोग कहते हैं कि strong intermolecular force of attraction. Constituent particles को हम लोग अगर मोलेकुल्स मान लें तो ये जो दो पार्टिकल्स है, इस पार्टिकल्स के बीच जो फोर्स लगेगा उसको हम कहेंगे इंटरमोलेकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन। और इस पार्टिकल्स के बीच जो ये जगह है इसी को इंटरमोलेकुलर स्पेस कहते हैं। अब ये पार्टिकल्स बहुत क्लोज क्लोज है, इसीलिए इसके बीच स्पेस क्या है, बहुत ही कम है, जिसको हमने यहाँ आपको लिखा है कि इसके कणों के बीच स्पेस जो होता है वो नगण्य होता है। और पांचवा पॉइंट में मैं उसी के लिखा है कि इसे दबाया नहीं जा सकता है, इसको आप दबा नहीं सकते हैं। आपके पास बच्चों कोई ठोस होगा तो उसको आप दबा कर देख सकते हैं, तो आप दबा नहीं पाइएगा क्योंकि उसके बीच स्पेस नहीं होता है। इसके बाद हम लोग अब जो पदार्थ की दूसरी अवस्था है जिसको द्रव कहते हैं, अंग्रेजी में लिक्विड कहा जाता है, उसके बारे में जानने जा रहे हैं, उसके कैरेक्टरिस्टिक, उसके गुण को पढ़ेंगे। अब हम लोग द्रव लिक्विड के बारे में पढ़ने जा रहे हैं कि लिक्विड का क्या-क्या कैरेक्टरिस्टिक है, लिक्विड का क्या-क्या गुण होता है। तो लिक्विड का जो अब हम पदार्थ की दूसरी अवस्था द्रव यानी लिक्विड के गुण के बारे में जानने जा रहे हैं, लिक्विड के कैरेक्टरिस्टिक के बारे में जान रहे हैं कि लिक्विड को हम कैसे पहचानेंगे। तो लिक्विड का जो शेप होता है, आकृति होता है, वो अनिश्चित होता है। उसको हम जिस वेसल में, जिस कंटेनर में, जिस बर्तन कहिए, हिंदी में उसको बर्तन कहिए, रख देते हैं, वह उसी का आकृति, उसी का शेप ले लेता है। जैसे आप लोग विद्यालय में बोतल में पानी लेकर आते हैं, पानी जो है लिक्विड है, तो आपको पानी का जो आकृति है वो बोतल जैसा लगता है। लेकिन जब आप अपने घरों में जाते होंगे तो पानी ग्लास से पीते होंगे, तो जो पानी का जो आकृति है वो ग्लास जैसा लगता है। मेरा कहने का मतलब ये है कि लिक्विड का कोई अपना शेप नहीं होता है, उसको हम जिस आकृति के बर्तन में रख लेते हैं वह उसी शेप का को धारण कर लेता है।
Liquid acquire the shape of the vessel in which kept it, यानी लिक्विड जो है उस वेसल, उस बर्तन, उस कंटेनर का शेप ले लेता है जिस बर्तन में हम इसको रखते हैं, लेकिन इसका आयतन जो होता है निश्चित होता है। जैसे सपोज कीजिए कि आप बाजार से एक बोतल पानी खरीद के लाएं, आप उसको ग्लास में उड़ेल दिए यानी ग्लास में रखे, तो ऐसी नहीं है कि उसकी वॉल्यूम जो है एक लीटर से बढ़ जाएगी या एक लीटर से घट जाएगी। इससे आपको स्पष्ट हो जाना चाहिए कि लिक्विड का जो वॉल्यूम होता है वो निश्चित होता है। इसका जो अगला प्रॉपर्टीज है कि इसके पार्टिकल्स के बीच जो आकर्षण बल होता है वो ठोस के पार्टिकल्स के तुलना में वीक होता है, वीक होता है और इसके पार्टिकल्स के बीच जो स्पेस होता है वो ठोस के तुलना में अधिक होता है, लेकिन उतना भी अधिक नहीं होता है कि इसको दबाया जा सकता है। इसीलिए हम लिक्विड को भी दबा नहीं सकते हैं, नाम मत दबाते हैं, इसीलिए ऐसा बोलते हैं कि इसको भी दबा नहीं सकते हैं। लेकिन ये लिक्विड जो है फ्लो करता है क्योंकि इसके जो कण होते हैं, जो इसके कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स होते हैं, वो स्वतंत्र रूप से मूव करते हैं और इसके कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल में तीनों टाइप का मोशन होता है, translatory motion, rotatory motion and vibratory motion, तीनों तरह का मोशन होता है। अब हम लोग पदार्थ की जो तीसरी अवस्था है, जो गैस है, उसके बारे में पढ़ने जा रहे हैं कि उसका क्या-क्या गुण होता है। उसका गुण जो होता है ये दोनों से थोड़ा अलग होता है और लिक्विड का गुण जो होता है वो गैस और सॉलिड के इंटरमीडिएट होता है। कुछ गुण इसका गैस से मिलता है और कुछ गुण जो होता है ठोस से मिलता है, ये क्योंकि ये इंटरमीडिएट में है। जैसे देखिए ठोस से मिला कि इसको दबाया नहीं जा सकता है, गैस से इसका गुण मिला कि इस गैस का भी आकृति अनिश्चित होता है और लिक्विड का भी आकृति अनिश्चित होता है, लेकिन इसके बावजूद भी वो दोनों से ये भिन्न है। ये कब पता चलेगा? जब हम पदार्थ की जो तीसरी अवस्था है गैस के बारे में पढ़ेंगे। देखिए बच्चों, अब हम लोग पदार्थ की तीसरी अवस्था गैस के बारे में पढ़ने जा रहे हैं। तो गैस की आकृति एवं आयतन दोनों अनिश्चित होता है।
द्रव में हम लोग पढ़े थे कि उसका आकृति अनिश्चित होता है लेकिन आयतन निश्चित होता है। गैस में हम देखिए पढ़ रहे हैं, जान रहे हैं कि इसका आकृति एवं आयतन दोनों अनिश्चित होता है। इसको जिस बर्तन में रखेंगे इसका शेप उसी तरह के हो जाएगा, और जितने आयतन वाला बर्तन में रखेंगे, जितने आयतन वाला बर्तन में रखेंगे इसका आयतन भी उतना ही हो जाएगा। इसीलिए आप देखे होंगे कि आप जब बाज़ार से जो गैस खरीदते हैं, घरों में जिस पर खाना बनता है एलपीजी पर, वो जब आपकी माँ या पिताजी खरीदते हैं तो देखिए देखते होंगे कि वजन से खरीदते हैं, केजी पर खरीदते हैं, क्योंकि ए, किसी भी बर्तन में थोड़ा भी गैस रहेगा तो बर्तन के जो पूरा जो स्पेस है उसको छेक लेगा, उसको घेर लेगा, उसको ऑक्यूपाई कर लेगा, क्योंकि गैस का टेंडेंसी है कि रैंडमली मूव करता है and occupy the all available space, move करता है और जितना स्पेस उपलब्ध है वो सारे स्पेस को ऑक्यूपाई कर लेता है। इसीलिए हम कहते हैं कि गैस का जो आयतन होता है उस बर्तन के आयतन के बराबर होता है जिस बर्तन में गैस को रखा गया है। अगर आपको कहीं सवाल आता है, ऐसा पूछा जाता है, ऐसा लिखा हुआ रहता है कि ये gas is kept in five litre vessel, तो आप समझ जाइएगा कि गैस का जो आयतन है, जो गैस का वॉल्यूम है फाइव लीटर है। और अगर उसी गैस को टू लीटर के वेसल्स में, कंटेनर में ट्रांसफ़र कर दिया जाता है, तब वही जो मास है, जो जितना आप पहले फाइव लीटर के वेसल में था, अभी जब इसको आप टू लीटर के वेसल में कन्वर्ट कर दिए तो उसी गैस का वॉल्यूम अब टू लीटर हो जाएगा। तो ये जो आपको दो उदाहरण जो बतलाएं, इससे आप समझ सकते हैं कि गैस का आयतन जो होता है अनिश्चित होता है। गैस का आयतन क्या होता है? अनिश्चित होता है। और द्रव और गैस दोनों का आकृति अनिश्चित होता है, जबकि द्रव का आयतन जो होता है निश्चित होता है। तो ये दोनों में अंतर है कि द्रव का आयतन निश्चित होता है, गैस का आयतन अनिश्चित होता है। अब देखिए जो गैस के जो कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स होते हैं उसके बीच जो आकर्षण बल है, जो अट्रैक्शन फोर्स है, वो वेरी वीक होता है। इतना वीक होता है कि बहुत सारे जो केमिस्ट है वो कहते हैं कि इसके बीच अट्रैक्शन फोर्स होता ही नहीं है, लेकिन ऐसी बात नहीं है, होता है लेकिन वेरी वीक होता है।
इसके कणों के बीच स्पेस जो होता है बहुत ज़्यादा होता है, इसीलिए आप इसे आसानी से दबा सकते हैं। जैसे आप देखते होंगे कि जो बैलून में जो एयर भरा हुआ रहता है तो उस बैलून को आप आसानी से बहुत अधिक दबा देते हैं, क्योंकि जो एयर के जो पार्टिकल्स हैं उसके बीच काफ़ी गैप है, इसीलिए उसको आप बहुत अधिक दबाते हैं। यानी कहने का मतलब है कि गैस को दबाया जा सकता है। गैस के जो पार्टिकल्स होते हैं और लिक्विड के जो पार्टिकल्स होते हैं उसमें तीन प्रकार के मोशन होता है। जबकि मैंने आपको बतलाया था कि जो ठोस होता है उसके कणों के बीच केवल एक प्रकार का मोशन होता है, वो होता है ओसिलेटरी मोशन। ओसिलेटरी मोशन कंपन केवल होता है अबाउट the mean position. ऐसे पेंडुलम का जो मोशन है वो क्या है, ओसिलेटरी मोशन है। जबकि लिक्विड और गैस के जो पार्टिकल्स होते हैं उसमें तीनों टाइप का मोशन होता है, ट्रांसलेटरी मोशन, रोटेटरी मोशन और ओसिलेटरी मोशन। अब देखिए आगे हम आपको बतलाने जा रहे हैं कि जो पदार्थ की ये तीन जो फिजिकल स्टेट्स है, जो तीन भौतिक अवस्थाएं हैं, इसको हम ताप और दाब के जो कंडीशंस है उसको चेंज करके एक दूसरे में कन्वर्ट कर सकते हैं। That means these three states of matter are interconvertible by conditions of temperature and pressure. पदार्थ की इन तीन अवस्थाओं को एक दूसरे में इंटरकन्वर्ट कर सकते हैं टेम्परेचर और प्रेशर को चेंज करके। देखिए, जब हम ठोस को जब हम ठोस को हीट करते हैं तो लिक्विड बनता है। जब हम ठोस को हीट करते हैं तो लिक्विड बनता है। इस प्रोसेस को फ्यूजन और मेल्टिंग कहते हैं। जब हम ठोस को हीट करते हैं तो लिक्विड बनता है। इस प्रोसेस को हम लोग फ्यूजन और मेल्टिंग कहते हैं। और जब हम द्रव को, लिक्विड को ठंडा करते हैं, कूल करते हैं तो ठोस बनता है। उस प्रोसेस को हम लोग फ्रीजिंग कहते हैं।
फ्रीजिंग कहते हैं। उसी प्रकार से जब हम ठोस से डायरेक्ट गैस बनाते हैं, जब ठोस से हम डायरेक्ट गैस बनाते हैं हीट करके, तो इस प्रोसेस को सब्लिमेशन कहते हैं। इस प्रोसेस को सब्लिमेशन, हिंदी में ऊर्ध्वपातन कहते हैं। जैसे आप कैम्फर कपूर को खुले में रख दीजिएगा तो वेपर में कन्वर्ट हो जाएगा, तो जो कपूर सॉलिड जो कपूर जो गैस में बदल गया उस प्रोसेस को हम लोग सब्लिमेशन कहते हैं। और जब गैस ठोस में बदल जाता है ठंडा होकर डायरेक्ट, तो इसको हम लोग डिपोजिशन कहते हैं, डिपोजिशन कहते हैं। उसी प्रकार से जब हम लिक्विड को हीट करते हैं तो ये गैस में बदल जाता है, तो इस प्रोसेस को हम लोग वेपराइजेशन कहते हैं। जब हम द्रव को हीट करते हैं तो ये गैस में बदल जाता है, इस प्रोसेस को हम लोग वेपराइजेशन कहते हैं। और जब गैस को ठंडा करेंगे, कूल करेंगे तो लिक्विड में बदल जाएगा, उस प्रोसेस को हम लोग कंडेंसेशन कहते हैं। इसके अलावे पदार्थ की दो और अवस्थाएं होती है, जिसको हम लोग चौथा अवस्था जो है उसको हम लोग प्लाज्मा स्टेट कहते हैं, प्लाज्मा स्टेट। और एक पांचवी अवस्था होता है जिसको हम लोग बोस आइंस्टीन कंडेंसेट कहते हैं, बोस आइंस्टीन कंडेंसेट कहते हैं। ये जो चौथा जो स्टेट है ये हॉट आयोनाइज्ड गैस है जो बना हुआ है लगभग समान मात्रा में positive ions and negatively charge electron के द्वारा बना हुआ है। ये बहुत हाई टेम्परेचर पर बनता है, जैसे सेंटर ऑफ स्टार, ये टेम्परेचर जो होता है, तापक्रम जो होता है वो लगभग ten to power seven kelvin होता है, जो पॉसिबल है स्टार के सेंटर में, जैसे सन के सेंटर में, वहाँ प्लाज्मा का निर्माण होता है। ये हॉट आयोनाइज्ड गैस है जिसमें लगभग समान मात्रा में positive ions and negatively charge electron होता है। अगला जो है वो बोस आइंस्टीन कंडेंसेट है, जिसका खोज दो वैज्ञानिक मिलकर किए थे, जिसमें एक भारतीय वैज्ञानिक थे जिनका नाम सत्येंद्र नाथ बोस था। इन्होंने अपना एक पेपर बना करके अल्बर्ट आइंस्टीन के पास भेजा था।
इसके आधार पर एक नया पार्टिकल प्रकाश में आया, उस पार्टिकल्स का नाम दिया गया बोस आइंस्टीन कंडेंसेट। तो बच्चे, मैं अगले क्लास में प्लाज्मा स्टेट और बोस आइंस्टीन पर और थोड़ा बतलाऊंगा। इसके साथ ही आप सबों को ढेर सारी शुभकामनाएं एवं धन्यवाद। Thank you.